नमस्कार मेरे सारे विश्वासी भाई बहनों को, आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के उपस्थिति में स्वागत है। और हम जितने भी इस संदेश को सुनेंगे या सुन रहे हैं, आप सबको प्रभु यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की। तो आज हम जिस प्रकार से प्रकाशित वाक्य को लेके आगे बढ़ रहे थे, इस वचन को लेके, तो आज हम फिर से जहाँ तक हम समाप्त किए थे वहाँ से फिर स्टडी करेंगे, समझेंगे, सुनेंगे और एक दूसरे को समझाएंगे, क्योंकि ये प्रकाशित वाक्य का वचन जो है बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही महत्व है। तो इस कारण हम शुरू करेंगे जहाँ पर हम ख़त्म किए थे, जो पिछले समय में, पिछले संदेश में जो प्रकाशित वाक्य का चौथा भाग जब खोला, चौथा मोहर जब प्रभु यीशु मसीह ने खोला, तब क्या हुआ इस पृथ्वी पर, उसके बारे में हमने सीखे थे, उसके बारे में हमने बात की थी, संदेश को रखी थी उस विषय में। तो आज हम फिर से आगे बढ़ेंगे। panchwi mohor जब खोला तब क्या हुआ, उस बात का हम आज जानेंगे। तो इसके लिए हम प्रकाशित वाक्य का, प्रकाशित वाक्य में से वचन को पढ़ेंगे। प्रकाशित वाक्य का छह अध्याय नौ से ग्यारह तक। तो मैं थोड़ा थोड़ा करके पढ़ूंगा और आपको एक्सप्लेन करके जाते रहूंगा। तो आइए हम मनन करते प्रकाशित वाक्य का छह अध्याय नौ से। जब उसने panchwi mohor खोली तो मैंने वेदी के नीचे एक उनके प्राणों को देखा, जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वध किए गए थे। हम जानते हैं नौ पद में किस प्रकार से यूहन्ना देख रहा है। जब panchwi mohor प्रभु यीशु मसीह ने खोला यानी खोलेगा, तब यूहन्ना देख रहा है, दर्शन पा रहे हो कि क्या हुआ इसमें। जब panchwi mohor को खोला तब वेदी के नीचे प्राणों को देख रहा है यूहन्ना। वेदी के नीचे प्राणों को देख रहा है यूहन्ना। किसके प्राणों को देख रहा है? यहाँ पे लिखा है, जो लोग जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वध किए गए थे। मृत्यु, मरे हुए व्यक्तियों का, मरे हुए व्यक्तियों का प्राण को, आत्मा को यूहन्ना उस वेदी के नीचे देख रहा है। परमेश्वर के सिंहासन में वेदी के नीचे देख रहा है। <clears throat> तो किस प्रकार की आत्मा, किस प्रकार के लोग हैं वो सब बोले तो यहाँ पे वचन में लिखा है कि जो लोग परमेश्वर के लिए वध हुए, परमेश्वर की गवाही के लिए वध हुए। आज देखते हैं हम अपने आप को जो लोग इनकार करते हैं, अपने आप को जो लोग परमेश्वर के हाथों में समर्पण कर देते हैं, जो लोग अपने आप को अपने वश में नहीं बल्कि परमेश्वर के वश में रख देते, छोड़ देते हैं, और उसके लिए, सुसमाचार के लिए, परमेश्वर की गवाही के लिए जो लोग वध किए जाते हैं। आज हम जानते हैं संसार में कितने लोग परमेश्वर के लिए, कितने लोग प्रभु यीशु मसीह के लिए मारे जाते हैं इस पृथ्वी पर। हम जानते हैं, सुनते हैं न्यूज़ में, हम जानते हैं, फ़ोन में देखते हैं, मीडिया के द्वारा प्रभु यीशु मसीह के लिए, सुसमाचार के लिए कितने लोग वध किए जाते हैं। तो वो जो प्रभु यीशु मसीह के लिए जो लोग वध किए जाते हैं, वो लोग वेदी के नीचे परमेश्वर उन्हें वेदी के नीचे रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे panchwi mohor जब खोला तब उस वेदी के नीचे यूहन्ना देख रहा है कि परमेश्वर के लिए जो लोग देहांत हुए, परमेश्वर के लिए जो लोग अपने आप को कुर्बानी दिया है, उन लोगों का आत्मा, उन लोगों का प्राण जो है वेदी के नीचे यूहन्ना देख रहा है। तो देखिए हमारे प्रिय भाई बहनों, आज हम इस संसार में प्रभु यीशु मसीह के लिए क्या करते हैं? क्योंकि जो लोग परमेश्वर के कारण, जो लोग परमेश्वर के गवाही के लिए वध होते हैं, उनके लिए स्वर्ग में स्पेशल जगह है, उनके लिए स्वर्ग में अलग जगह है। जो लोग परमेश्वर के लिए अपने प्राण को खोते हैं, जो लोग परमेश्वर के लिए अपने प्राण को देते हैं, जो लोग सुसमाचार के लिए अपने आप को कुर्बानी देते हैं, उनके लिए स्वर्ग में अलग जगह है, वेदी के नीचे। ये वचन में लिखा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ, बाइबल बता रहा है हमें कि जो लोग परमेश्वर के लिए देहांत होते, जो लोग परमेश्वर के लिए कुर्बानी होते हैं, उनके लिए वेदी के नीचे स्पेशलिस्ट जगह है स्वर्ग में। आप भी विश्वासी है तो स्वर्ग में जाएँगे निश्चय। मैं भी विश्वासी हूं तो प्रभु में विश्वास करता हूं तो स्वर्ग में जाएँगे निश्चय। लेकिन उनका जो है जगह और हमारा जो जगह ये सेम नहीं होगा, क्योंकि जो लोग प्रभु यीशु मसीह के लिए मरते हैं, मरते दम तक प्रभु यीशु मसीह को नहीं छोड़ते हैं, जो लोग उनके सुसमाचार के लिए जो लोग मरते हैं, उनके लिए स्पेशलिस्ट जगह है वेदी के नीचे स्वर्ग में। तो इस कारण आप चाहते हो क्या इस संसार में मसीह विरोधी के समय तड़पते रहे या फिर परमेश्वर के साथ वहां पे वेदी के नीचे या स्वर्ग में रहे? को क्या चाहते ये आपके हाथों में है। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। फिर उन्होंने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, सुनिए, जो लोग वेदी के नीचे हैं वो लोग बड़े शब्द से प्रार्थना की, यानी पुकार कर परमेश्वर से, यीशु से कहा। क्या कहा? हे स्वामी, हे पवित्र और सत्य, तू कब तक न्याय न करेगा? जो लोग वेदी के नीचे हैं वो लोग चिल्लाते हुए परमेश्वर को पुकार के कहते हैं, प्रार्थना करते हैं कि कब तक न्याय ना करेगा? हे स्वामी, हे पवित्र परमेश्वर, कब तक तू न्याय ना करेगा? और पृथ्वी के रहने वालों से हमारे लहू का बदला कब तक ना लेगा? यानी हम जान पाते हैं कि जो लोग पृथ्वी पर है, जो लोग मरे हैं यीशु के लिए, तो उनका बदला कब तक ना लेगा बोल के वो पुकार रहे हैं। जो लोग वेदी के नीचे वो लोग पुकार रहे हैं, कब तक उसका बदला लेगा? <clears throat> तब परमेश्वर ने, तब परमेश्वर का ओर से उत्तर क्या आया, सुनिए। उनमें से हर एक, हर एक को सफेद वस्त्र दिया गया और उसने, उसमें से कहा गया, थोड़ी देर तक विश्राम करो। तब वो जब क्या कह रहा, जब वो लोग चिल्लाते हुए कह रहा था कि कब तक न्याय ना करेगा, कब तक हमारे लहू का बदला ना लेगा, तब उस, उन सबको सफेद वस्त्र दिया गया।
परमेश्वर के ओर से सफ़ेद वस्त्र दिया गया। सफ़ेद वस्त्र यानी पवित्र वस्त्र वस्त्र दिया गया उन्हें, सफ़ेद वस्त्र दिया गया और उन्हें कहा गया कि और थोड़ी देर विश्राम करो मेरे प्यारो, मेरे भाई, मेरे बेटों, मेरे आज्ञा मानने वाले, और थोड़ी देर तुम विश्राम करो और रेस्ट कर लो, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह के लिए सब लोग वध होने वाले हैं, सब लोग वध होने वाले हैं आने वाले समय। तो इस कारण थोड़े से और विश्राम करो उन्हें बोल रहे। तो यहाँ पे देखिए कि उन्हें जो लोग वेदी के नीचे है उन्हें सफेद वस्त्र पहना रहा है परमेश्वर। स्वर्ग में जो रहेगा उनका शरीर बदल जाएगा, उनका कपड़ा बदल जाएगा, रहन सहन। तो इसी कारण से नरक में जो लोग रहेगा वो नंगे पन में नरक में जाएगा। स्वर्ग में देखिए सफेद वस्त्र, पवित्र वस्त्र पहनकर आप परमेश्वर के साथ रहोगे। नरक में जो जाएगा, अधोलोक में नरक में जो जाएगा, वे लोग नंगेपन में जाएगा। तो आप क्या चाहते हो? आप देख रहे हो ये Prakashit vakya जो है बहुत ही भयानक है और ये सब थोड़े ही दिन में होने वाला है मेरे प्रियो। ये बाइबल का वचन है। तो अपने आप को तैयारी कीजिए परमेश्वर की ओर फिरने के लिए। और आगे हम बढ़ेंगे। विश्राम करो कहा उन्हें, रेस्ट कर लो और थोड़े दिन मेरे बेटों, मेरे चेलों, मेरे आज्ञाकारी पुत्र, जब तक तुम्हारे संगी दास और भाई तुम्हारे समान वध होने वाले हैं, उनकी भी गिनती पूरी ना हो ले। जब तक, तब तक तुम रेस्ट करो, जब तक और भी जो है तुम्हारे संगी तुम्हारे साथ जो करते थे, तो वो सब जो मसीह विरोधी के समय या उसके पहले हम जानते हैं, आज भी ये संसार में वध करते हैं, मारते हैं, यीशु मसीह के विश्वास जो करते हैं यीशु मसीह पर, उसे काट डालते हैं कौन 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 सी जगह में। हम मीडिया के द्वारा न्यूज़ में देख सकते हैं ये सब बातें, ये सब हो, हो चु-, शुरू हो चुके हैं। तो इस कारण जो है हर एक विश्वासी जो मसीह को, जो मसीह को स्वीकार करते हैं, प्रभु यीशु मसीह को, उन्हें काट दिया जाएगा, मार दिया जाएगा। तो वचन में हम देखते हैं कि जो लोग अंत तक विश्वासी बने रहेगा, जो लोग विश्वास में दृढ़ अटल बने रहेगा, वो उस, उसी को मुकुट मिलेगा स्वर्ग में। तो इसी कारण से मेरे प्रिय ये Prakashit vakya जो है स्पष्ट रूप से लिखा है, स्पष्ट रूप से कह चुका है इंसान को, सारे, सारे देश के लोगों को, कि जो लोग जो हैं प्रभु यीशु मसीह पर जो लोग विश्वास कर, करते रहता है और कभी पीछे नहीं हटते, वे लोग सिर्फ अंत में विजयी पाएगा, प्रभु यीशु मसीह के साथ स्वर्ग में रहेगा। तो इस कारण जो है निश्चय है कि वेदी के नीचे गिनती पूरा होना चाहिए।
अब जो है यूहन्ना जब देख रहे हैं जो है वो बस कुछ ही लोग, बस कुछ ही लोग जो प्रभु यीशु मसीह के लिए त्याग, प्राण को त्यागा है, जो प्रभु के लिए अपने आप को कुर्बानी दिया है, बस कुछ ही लोग। लेकिन यहाँ पे वचन में बता रहा है कि तुम्हारे संग के दास और भाई जो तुम्हारे समान वध होने वाले हैं, उनकी भी गिनती पूरी ना होले। तो हम स्पष्ट जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के लिए ऐसा दिन आने वाले हैं, उस मसीह विरोधी में प्रभु यीशु मसीह को जो विश्वास करेगा उन्हें वध कर दिया जाएगा, उन्हें काट दिया चला जाएगा तलवार से। हम देखिए पिछले वचन में, तलवार से, वन पशुओं से और क्या क्या सारे हथियारों से। जो तलवार से तलवार को चलाएगा वो तलवारी से मारा जाएगा, वचन में लिखा है। तो इस कारण जो है मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जितने भी संदेश को सुन रहे हैं, अपने आप को, अपने आप को, अपने आप को परमेश्वर के हाथों में समर्पण करो, क्योंकि समय और थोड़े दिन में ही आने वाला है। और थोड़े दिन में ये संसार में भयानक दिन, उस महामारी संकट का दिन आने वाला है। तो उस दिन में आप क्या इस पृथ्वी पर रहना चाहेंगे या फिर वेदी के नीचे स्वर्ग में परमेश्वर के सिंहासन के पास रहना चाहेंगे? अगर आप स्वर्ग में जाएंगे तो आपको सफेद वस्त्र पहनाकर स्वागत करते हुए स्वर्गदूतों के साथ आप वहां पे रहोगे। और अगर आप परमेश्वर को अपने जीवन को नहीं दिया तो आप नरक में नंगेपन में जाओगे, जीवन भर महामारी में तड़पते रहोगे, आग में चलते रहोगे। आप क्या चाहते हो? अगर आप चाहते हो कि परमेश्वर के साथ, प्रभु यीशु मसीह के साथ आप स्वर्ग में रहोगे, तो अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के हाथों में दे दीजिए। प्रभु यीशु मसीह के हाथों में दे दीजिए अपने जीवन को, और अपने आप को इनकार करते हुए परमेश्वर की सेवा में आगे बढ़ते रहे। तो मेरा प्रार्थना यही है कि आप सभी परमेश्वर के साथ स्वर्ग में जाएं। तो आज हम इतना में समाप्त करेंगे। आगे बढ़ते बढ़ते हम इससे भी भयानक बात को हम जानने वाले हैं, ताकि हम अपने आप को परमेश्वर के हाथ में समर्पण कर सके, परमेश्वर के साथ चल सके। परमेश्वर अपने वचन हम सबको आशीष करें। आमीन।